और दूसरे नंबर पे जिन लोगों ने Zerodha अकाउंट मेरे लिंक के साथ ओपन किया हुआ है, जो भी ये वीडियो देख रहे हैं, जिन्होंने Zerodha अकाउंट मेरे लिंक के साथ, मेरे अंडर है, मतलब मेरे लिंक के साथ जिन्होंने ओपन किया हुआ है, वो भी मुझे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। उनको लाइफ टाइम फ्री एक्सेस है प्राइवेट अकाउंट को, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा, जिन्होंने भी Zerodha अकाउंट मेरे लिंक के साथ खोला हुआ है अपना और वो उस अकाउंट से trading करते हैं, उनको कोई भी पेमेंट किसी भी तरह की Private Group में किसी भी तरह करने की कुछ नहीं ज़रूरत है। उन्हें सिर्फ मुझे कांटेक्ट करना है कि मैंने अपना Zerodha अकाउंट आपके लिंक के साथ खोला हुआ है, तो आपको लाइफ टाइम एक्सेस है Private Group में, ठीक है। और जो नए यूज़र्स हैं जो चाहते हैं अगर वो अपना Zerodha अकाउंट मेरे लिंक के साथ खोल सकते हैं तो उनको भी मैं लाइफ टाइम फ्री एक्सेस दूंगा अपने अकाउंट की, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज का trading सेटअप देख लेते हैं। देखिए मार्केट ने आज गैप डाउन ओपनिंग दिया और उसके बाद गैप डाउन के बाद ये बड़ी कैंडल बनी थी, ठीक है। बड़ी कैंडल के बाद मैंने ये डिसाइड किया था कि इसके डे लो के नीचे जो भी कैंडल क्लोज करेगी हम अपना ट्रेड डालेंगे। तो यहाँ पे एक कैंडल ये वाली ने नीचे क्लोजिंग दिया और यहाँ पे हमने एग्जैक्टली पहली ट्रेड डाल दी थर्टी लोट्स में, ठीक है। उसके बाद मार्केट ने कुछ भी आगे नहीं मूव नहीं किया और सीधा ऊपर जाना शुरू कर दिया। फिर हमने ये डिसाइड किया था कि यहाँ पे एक मिनट मेरे देख लेने जी लेवल एट थ्री नाइन फोर, हाँ यहाँ पर इसके ऊपर क्लोजिंग होने पे, ये यहाँ पे उस टाइम ये लाइन नीचे थी, यहाँ पे रखी हुई थी मैंने लाइन, और ये डिसाइड किया था कि इसके ऊपर पाँच मिनट की कैंडल क्लोजिंग देगी तो हमने ऊपर को शिफ्ट करना है। तो हमने सेकंड शिफ्ट कर दिया यहाँ पे, ये वाली ग्रीन कैंडल पे, नौ बज के पैंतालीस मिनट वाली कैंडल पे हमने अपना शिफ्ट कर दिया ऊपर को। ऊपर को शिफ्ट करने के बाद मार्केट ऊपर को मूव कर रहा था और यहाँ पे इसने डे हाई के पास रेजिस्टेंस फेस किया और तब मैंने ये डिसाइड किया, ये वाला जोन बनाया था मार्केट ने एक छोटा, यहाँ पे, यहाँ पे आप कर्सर देख रहे हो, इसके नीचे मैंने डिसाइड किया था कि जब भी क्लोजिंग होगी हम फिर से शिफ्ट करेंगे। तो ये रेड कैंडल, ये छोटी वाली, ये वाली नीचे क्लोजिंग देती है, तो हमने शिफ्ट किया, शिफ्ट थ्री किया हमने, ये वाला शिफ्ट थ्री किया, मतलब सबसे पहले सेल किया, उसके बाद मार्केट ऊपर गया, हम बाय साइड चले गए, उसके बाद डे हाई के पास रेजिस्टेंस फेस हुआ तो हम फिर से सेल साइड पे चले गए। लेकिन ये था मिस्टेक, ये थ्री शिफ्ट थ्री मिस्टेक था, हमें थोड़ा वेट करना चाहिए था। तो मैंने जो यहाँ पे छोटी ये गलती हुई है और उसके बाद मार्केट ने थोड़ा सा नीचे जाके फिर से ऊपर गया, ठीक है। उसके बाद <clears throat> यहाँ पे मैंने फिर से डिसाइड किया हुआ था कि यहाँ पे डे हाई के ऊपर अगर मुझे क्लोजिंग मिलती है तो मैं शिफ्ट करूँगा। ये डे हाई के ऊपर क्लोजिंग दोबारा कर गया मार्केट। पहले क्या किया हमने, सेल, फिर बाय, फिर डे हाई के पास रेजिस्टेंस फेस हुआ, हमने शिफ्ट कर दिया। फिर डे हाई को जब क्रॉस किया 5 मिनट कैंडल ने, हम फिर से बाय साइड में आ गए, ठीक है। उसके बाद बाय साइड के बाद अभी हमने ये डिसाइड किया हुआ है कि हम ये स्टॉप लॉस लेके चलेंगे। देखिए 4 शिफ्ट हो चुके हैं, ज़्यादा शिफ्ट करेंगे ब्रोकरेज क्या चक्कर बढ़ जाता है, तो इसी वजह से अभी मैंने ये डिसाइड किया है कि यहाँ पे देखिए इस कैंडल के यहाँ पे ये जो जोन है इसके नीचे हमने अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर लगा दिया हुआ है थर्टी ऑर्डर्स का, थर्टी लोड्स का। यहाँ पे देखिए ये हमने अपना लगा दिया है स्टॉप लॉस ऑर्डर। अगर मार्केट अभी इसके नीचे आता है और फिर हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा तो हमारा डे एंड ख़त्म। हमने ये क्यों किया, मार्केट यहाँ पे था जब हमने डिसाइड किया था कि यहाँ का स्टॉप लॉस लगा लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे था, हम लॉस कवर कर रहे थे, यहाँ पे 1500 का लॉस रह गया था। अभी एज ऑफ नाउ देखें तो 3000 का जो लॉस दिख रहा है यहाँ पे हमने लॉस कवर करना शुरू कर दिया था, 1500 तक का लॉस बचा था, ठीक है। लेकिन अभी फिर से मार्केट रेजिस्टेंस फेस कर रहा है और नीचे को जाने की कोशिश कर रहा है। अभी अगर मार्केट इसके नीचे जाएगा तो हमारा स्टॉप लॉस ऑर्डर ट्रिगर हो जाएगा और हम इस ट्रेड से एग्जिट कर देंगे। अभी यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाने का रीज़न मैं आपको बताता हूँ। अगर हम डेली में जाएंगे ना तो यहाँ पे ये ग्रीन कैंडल बन रहा था जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद होता हमारे लिए, ठीक है। यहाँ पे ग्रीन बन रहा था कैंडल, जिसका मतलब था कि ऊपर का मूव आ सकता है अच्छे वाला, ठीक है, क्योंकि मार्केट ये रेंज बाउंड है बहुत देर से। और कल हमने यही देखा था, कल हमने पहले एग्जिट कर दिया था ना, इतना बड़ा कैंडल बना था, लेकिन उसको इग्नोर करते हुए मार्केट फिर से ऊपर जाने की कोशिश कर रहा था। ये एक पॉजिटिव साइन था, इसी वजह से मैंने होल्ड करके रखा। और हमने स्टॉप लॉस क्या रख लिया, ये ये देखिए यहाँ पे डे डे के बहुत ज़्यादा स्पॉट्स हैं, तो इसी वजह से मैंने इसके नी-, <laughs> नीचे अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर लगा दिया हुआ है। अगर इसके नीचे मतलब मान लीजिए मार्केट आता है, हमारा स्टॉप लॉस ऑर्डर ट्रिगर हो जाएगा, हम एग्जिट कर देंगे ट्रेड से। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट लेसन ये है, देखिए फ्रेंड्स, हर दिन प्रॉफिट्स नहीं होते हैं, हमको लॉस को भी एक्सेप्ट करना होता है। और जैसे कि हमारा रिस्क पर डे कितना है, 6000। अभी देखिए मार्केट साइडवेज की तरह रिएक्ट कर रहा है। देखिए 4 शिफ्ट तो हमने कर दी इतनी जल्दी जल्दी, अगर कोई डायरेक्शन पकड़नी होती मार्केट ने तो अभी तक पकड़ लेता। और अभी ये है फोर्थ शिफ्ट हो चुका है हमारा, जिसमें हमें अभी फाइनली 2700 तक का लॉस दिख रहा है, जो ये लास्ट शिफ्ट है हमारा। उसके बाद हमने स्टॉप लॉस ऑर्डर लगा दिया है, अगर ये ट्रिगर हो गया तो हम एग्जिट कर देंगे। और दूसरे नंबर पे मैंने अपनी स्ट्रेटजी भी चेंज की है अपने Private Group में। मैंने कल यहाँ पे डिसाइड ये बता दिया था रात को ही।
यहाँ पे देखिए रात को मैंने ये बता दिया था कि हाँ अभी से हम पंद्रह सौ वाले पंद्रह सौ प्रॉफिट पर डे के साथ काम करेंगे। रिस्क छः हज़ार ही होगा, लेकिन हम पंद्रह सौ, जब पंद्रह सौ प्लस प्रॉफिट दिख जाएगा हमें तो हम एग्जिट कर दिया करेंगे। ये एक स्ट्रेटजी न्यू है, I mean five minute strategy को ही मैंने इम्प्रूव किया है और इसको मैंने बैक टेस्ट किया है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। और इस मंथ जनवरी मंथ में, पूरे मंथ में हम इस स्ट्रेटजी को ही अपनाएंगे और 1500 प्रॉफिट के साथ चलते रहेंगे। हर दिन जब 1500 प्लस प्रॉफिट होगा हम एग्जिट कर दिया करेंगे, ठीक है। और रिस्क कितना होगा? रिस्क 6000 ही होगा। अभी ये रेशो क्या बन रहा है हमारा, फोर रेशो वन, मतलब हम चार रुपये अपने लगा के एक रुपया हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। मतलब 6000 रिस्क है ना हमारा, तो हम 1500 उसका फोर्थ पार्ट, ठीक है, चौथा हिस्सा हम अपना प्रॉफिट एक्सेप्ट एक्सपेक्ट कर रहे हैं। उसका रीज़न ये है कि देखिए 6000 लॉस कभी नहीं होगा, रेयरली होगा हमारा, ठीक है। 6000 लॉस हम पर डे होने ही नहीं देते हैं कभी। जब से मेरी trading सीरीज़ मैंने शुरू की है, हमने 6000 रिस्क पर डे किया है। कभी आपने देखा कि हमने 6000 का रिस्क लॉस किया हो? कभी नहीं किया अभी तक, ठीक है। अभी हो भी जाएगा वो पार्ट ऑफ द trading होगा, कोई ये नहीं है कि नहीं होगा, कभी हो भी सकता है। तो कहने का मतलब ये है कि मैं फोर रेशो वन स्ट्रेटजी मैंने बनाई है जिसमें हम 6000 रिस्क लिया करेंगे और 1500 प्लस प्रॉफिट से एग्जिट कर दिया करेंगे। देखिए जैसे मैंने फाइव मिनट स्ट्रेटजी को अच्छी तरह से बैक टेस्ट किया था, इस स्ट्रेटजी को भी मैंने अच्छी तरह बैक टेस्ट किया है और उसके बाद ही मैं इस मंथ इसको रिजल्ट को इसको रियल में ट्रेड कर रहा हूँ। और यकीन मानिए in the end of the month हम पॉजिटिव ही क्लोज करेंगे। अभी मंथ का सेकंड ट्रेड है, आज हम लॉस में एग्जिट कर भी देते हैं तो कोई बात नहीं, पूरे का पूरा महीना पड़ा हुआ है, सिर्फ एक छुट्टी है इस महीने में, ठीक है। तो हम सारे के सारे trading सेशन में अपना बेस्ट देंगे और होपफुली होपफुली हम पॉजिटिव ही क्लोज करेंगे। आज का ट्रेड अभी तक तो हम ट्रेड में बने हुए हैं, देखिए तीन हज़ार, मतलब देखिए जब स्टॉप लॉस हिट होगा ना हमारा लॉस हो जाएगा कोई करीब चार हज़ार तक, चार हज़ार के करीब का हमारा लॉस होगा आज, फिर हम एग्जिट कर देंगे। देखिए मार्केट के साथ अभी हमने झगड़ना थोड़ी ना है कि अभी मार्केट हमारे साथ हिसाब से नहीं चल रहा है, हमने ट्राई किए, फोर ट्राइज कर लिए हमने, अभी नहीं चल रहा है हमारे हिसाब से मार्केट, तो हमें जिद नहीं करनी। कल आएंगे, कल कल नया सेटअप ढूंढेंगे, अच्छा सेटअप ढूंढ लेंगे, कल मार्केट हमारे हिसाब से चल जाएगा, कल नहीं चलेगा परसों चलेगा, ठीक है। जिद नहीं ना करना है हमने कि छः हज़ार का रिस्क है तो छः हज़ार दिख के ही निकलना है, ठीक है। कोई बात नहीं, कुछ बार हार मान लेने में भी।
हमारी ही भलाई है, क्योंकि हम अपना मनी मैनेजमेंट प्रॉपरली फॉलो करेंगे। और ये था सारा सेटअप, तो मैंने आपको बता दिया है कि डे डे लो के नीचे हमें क्लोजिंग मिली थी। कैंडल बहुत बड़ा था, गैप डाउन भी प्लस कैंडल बड़ा, उसके बाद फिर यही था। लास्ट टाइम भी अगर आपने एक वीडियो देखा होगा उसमें भी हमने स्टेटस स्ट्रेटजी यही अपनाई थी कि डे लो के नीचे अगर क्लोजिंग मिलेगी तो हम ट्रेड करेंगे। तो वैसे ही ट्रेड डे लो के नीचे क्लोजिंग मिली, मैंने ट्रेड डाल दिया, लेकिन उसके बाद रिएक्शन ऊपर का आ गया, कोई बात नहीं। हमने यहाँ पे सिर्फ एक ही गलती हुई है आज की ट्रेड में कि ये जो शिफ्ट किया है ना मैंने, शिफ्ट थ्री, ये वाला शिफ्ट शिफ्ट थ्री जो हमने किया है दस बज के सोलह मिनट पे, ये सिर्फ एक गलती हो गई है कि ये वाला शिफ्ट था इसको बड़ा रखना चाहिए था। जैसे ये वाले जोन के नीचे क्लोजिंग हो फिर रखते ना तो बहुत ही अच्छा आज हम ऑलमोस्ट अपना यहाँ पर अपना पूरे का पूरा लॉस कवर करते और कुछ ना कुछ प्रॉफिट में होते, तो शायद हम ट्रेड को और कैरी फॉरवर्ड करते और ज़्यादा चलाते, शाम तक चलाते। लेकिन अभी हो गया जो हो गया। अभी फाइनली हमने स्टॉप लॉस का वेट करना है, स्टॉप लॉस हिट हो जाए ट्रेड से एग्जिट करेंगे और फिर कल आएंगे, कल नया सेटअप पे काम करेंगे। और जैसे कि मैंने बताया आज से नेक्स्ट अभी से ही हम 1500 प्लस प्रॉफिट एक्सपेक्ट किया करेंगे अपनी ट्रेड से और 6000 रिस्क लिया करेंगे। और जैसे कि मैंने एक्सप्लेन किया है आपको फोर रेशो वन मैंने सोच समझ के ही किया। आइडली कहते हैं एक रुपया लगा के तीन रुपये लेने हैं, वो भी स्ट्रेटजीज होती हैं, ठीक है। और यहाँ पे क्या होता है कि फोर रेशो <coughs> वन में क्या होता है कि चार पे लगाए मैंने रिस्क पे और एक रुपया लूँगा मैं, ठीक है। ये स्ट्रेटजी मैंने सोच समझ के बनाई है, ठीक है। ये सिंपल स्ट्रेटजी नहीं है कि जिसमें आप एक एंट्री ले लोगे और स्टॉप लॉस लगा दोगे, यहाँ तो आपको पंद्रह सौ मिलेंगे जहाँ छः हज़ार जाएंगे, ऐसा नहीं है। हम हार मानने वालों में से नहीं है। हमारी स्ट्रेटजी सिंपल नहीं है, हमारी स्ट्रेटजी एडवांस है। वो कैसे कि मान लीजिए हमने यहाँ पे नीचे का ट्रेड लिया था तो हम शिफ्ट कर देते हैं, यहाँ पे सोलह सत्रह सौ जितना भी लॉस होता है बुक करके हम शिफ्ट कर देते हैं, ठीक है। तो ये हमारी स्ट्रेटजी ऐसी है कि जिसमें छः हज़ार का रिस्क रेयरली होगा, ये मैं आपको गारंटी देता हूँ, कभी ना कभी होगा लेकिन रेयरली होगा, रोज़ नहीं होगा। और मोस्टली हम प्रॉफिट में ही एग्जिट किया करेंगे, ठीक है। इस मंथ पॉजिटिव हमारा टारगेट है टेन प्लस थाउजेंड, मतलब दस हज़ार से बीस हज़ार के बीच का टारगेट है हमारा, ये अचीव करने की कोशिश है हमारी, ठीक है। तो होपफुली हम करेंगे। सो, सब कुछ मैंने आपको अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया है, सेटअप भी एक्सप्लेन किया है, फोर जो अभी फोर्थ हमारा शिफ्ट हो चुका है वो भी मैंने आपको बता दिया है। अभी मार्केट नीचे आ जाएगा तो हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, कोई बात नहीं, ठीक है, एक्सेप्ट करेंगे। जैसे हम प्रॉफिट को खुश होकर एक्सेप्ट करते हैं उसी तरह स्टॉप लॉस को जब लॉस हुआ है उसको भी एक्सेप्ट करेंगे। और जैसे कि मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि लॉसेज आपको लर्निंग देते हैं, ना कि आपको प्रॉफिट्स। आज का लर्निंग ये था मेरा कि शिफ्ट जो करते हैं हम ज़्यादा अग्रेसिवली नहीं करना चाहिए, सोच समझ के शिफ्ट करना चाहिए, ठीक है। तो चलिए अभी मैं आपको अपडेट करूंगा जब ट्रेड हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाता है, जहाँ अगर ऊपर को गया तो फिर हम शाम को सीधा मिलेंगे, ठीक है।
तो फ्रेंड्स अभी देखिए मार्केट ने हमारी डायरेक्शन पकड़ी है और एज ऑफ नाउ देखें तो हमारा टारगेट भी हमें मिल चुका है। तो अभी हम करेंगे एग्जिट। देखिए 1500 का हमारा टारगेट था वो हमें मिल चुका है, तो हम यहाँ पे एग्जिट कर देंगे। डन। और एक बार मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे भी डाल दूँ। तो फ्रेंड्स हमने बुक कर लिया अपना, जैसे कि मैंने आपको बताया था नई स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग मैंने 1500 तक का टारगेट रखा हुआ था और जब मुझे जब भी हमें 1500 प्लस दिखेगा हम एग्जिट कर देंगे। देखिए एग्जिट करने में ये थोड़ा सा स्लिपेज आ जाता है, ऊपर नीचे हो जाता है थोड़ा, और हमने अपने टारगेट पे एग्जिट कर दिया। हमारा टारगेट क्या था, पंद्रह सौ रुपये, ठीक है, पंद्रह सौ का हमारा टारगेट था, वो हमने अचीव कर लिया। अभी इसके बाद मार्केट और ऊपर जाए या नीचे आ जाए हमें कोई मतलब नहीं होना चाहिए इससे। स्ट्रैटेजी के अकॉर्डिंग पहली स्ट्रैटेजी थी उसमें हमने 440 तक वेट करना होता था, अभी मैं 440 तक वेट नहीं करूँगा। अभी जैसे मैंने आपको बताया डेली हमारा टारगेट हुआ करेगा पंद्रह सौ रुपये। जब हमें पंद्रह सौ प्लस तक का प्रॉफिट दिखा हम एग्जिट किया करेंगे। और वैसे भी आज का दिन जो था लर्निंग पर्पस के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे वाला था। देखिए पहले नंबर पे सेल किया, फेल हो गए। पहले नंबर पे यहाँ पे हमने सेल किया, फेल, ठीक है। दूसरे नंबर पे यहाँ पे इसके यहाँ पे हमने एक बनाई हुई थी रेजिस्टेंस, ये वाली कैंडल, ये वाली जो कैंडल थी यहाँ पे हमने किया, ठीक है, इसको किया हमने, ये हमारी थोड़ी सक्सेसफुल रही कि यहाँ तक आया, डे हाई के पास रेजिस्टेंस फेस कर रहा था तो हमने शिफ्ट कर दिया। ये था मिस्टेक नंबर थ्री, जब हमने तीसरा शिफ्ट कर दिया नीचे इस कैंडल पे। यहाँ पे मिस्टेक ये था कि थोड़ा सा मुझे बड़ा एरिया लेना चाहिए था, ठीक है, वहाँ पे मैंने एग्जिट कर दिया। अभी उसके बाद फिर हमने किया शिफ्ट फोर इस कैंडल पे, जो हमारा रहा सक्सेसफुल, ठीक है। इस कैंडल पे हमने ये डिसाइड किया था <laughs> सॉरी कि अभी हम स्टॉप लॉस ये लगाएंगे, अगर स्टॉप लॉस हिट हो गया तो हो गया, नहीं तो हम अपना टारगेट जो पंद्रह सौ प्लस का टारगेट है उसको अचीव करेंगे। तो आज हमने लकीली या कह लीजिए या अपने trading स्किल्स की वजह से हमने अपना टारगेट अचीव किया है। आज हमें किस चीज़ ने पे किया है, पेशेंस ने। मैं आपको हमेशा यही बताता हूँ कि पेशेंस बड़ी बड़ी चीज़ है। यहाँ पे देखिए फ्रस्ट्रेशन जो मेरे साथ ग्रुप में ट्रेड कर रहे हैं और जो मैं खुद एक्सपीरियंस कर रहा हूँ, देखिए बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन आ जाता है। एक ट्रेड फेल हो जाती है, आप कहते हो चलो कोई बात नहीं, मार्केट दूसरी डायरेक्शन में जाए। मास फिर आप शिफ्ट करते हो उस डायरेक्शन में भी नहीं मार्केट जाता, फिर नीचे आता है, ऊपर जाता है, ऐसे कर करके ना फिर इवेंचुअली क्या होता है कि आप में ना फ्रस्ट्रेशन आनी शुरू हो जाती है, ठीक है, गुस्सा आना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ें हमने फेस की हैं, इसको ओवरकम किया है और डेली हम करते हैं। हमारी स्ट्रैटेजी में मेन चीज़ ही यही है कि पेशेंस का टेस्ट लिया जाता है हमारे, ठीक है। तो आई होप आपको लर्न करने को मिलता हो यहाँ पे। और जैसे कि मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ, एक महीना Private Group की फ्री मेंबरशिप आप ले सकते हो अगर चाहें। जस्ट आपको नीचे व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, उस पर आपने अपना मोबाइल नंबर और टेलीग्राम मोबाइल नंबर मुझे भेज देना है, ओ सॉरी अपना नाम और टेलीग्राम मोबाइल नंबर आपने मुझे वहाँ पे भेज देना है और वहाँ पे सिर्फ मेंशन कर देना कि आप एक ग्रुप एक महीने के लिए ग्रुप में ऐड होना चाहते हैं, Private Group में ऐड होना चाहते हैं, मैं आपको एक महीने के लिए Private Group में ऐड कर लूँगा। और दूसरे नंबर पे जिन लोगों ने Zerodha अकाउंट मेरे लिंक के साथ ओपन किया हुआ है, जो भी ये वीडियो देख रहे हैं, जिन्होंने Zerodha अकाउंट मेरे लिंक के साथ, मेरे अंडर है मतलब मेरे लिंक के साथ जिन्होंने ओपन किया हुआ है, वो भी मुझे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। उनको लाइफ टाइम फ्री एक्सेस है प्राइवेट अकाउंट को, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा, जिन्होंने भी Zerodha अकाउंट मेरे लिंक के साथ खोला हुआ है अपना और वो उस अकाउंट से trading करते हैं, उनको कोई भी पेमेंट किसी भी तरह की Private Group में किसी भी तरह करने की कुछ नहीं ज़रूरत है। उन्हें सिर्फ मुझे कांटेक्ट करना है कि मैंने अपना Zerodha अकाउंट आपके लिंक के साथ खोला हुआ है, तो आपको लाइफ टाइम एक्सेस है Private Group में, ठीक है। और जो नए यूज़र्स हैं जो चाहते हैं अगर वो अपना Zerodha अकाउंट मेरे लिंक के साथ खोल सकते हैं तो उनको भी मैं लाइफ टाइम फ्री एक्सेस दूंगा अपने अकाउंट की, ठीक है, प्राइवेट अकाउंट की। तो आई होप आपको वीडियोस अच्छे लगते हो और वीडियो और अच्छे और इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखने के लिए कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक और शेयर कर दिया करो, थोड़े से व्यू बढ़ेंगे, वीडियो बनाने में मज़ा आएगा। वीडियो में जो इन्फॉर्मेशन होती है, बिलीव मी, ये इन्फॉर्मेशन पेड कोर्सेज में दी जाती है जो मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड करता हूँ। इसकी वैल्यू को अगर समझोगे, सही से trading देखोगे ना, तो आपको कुछ भी और करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पेड कोर्सेज में कुछ भी नहीं मिलता है, मैं किए हुए हैं, जो मिलता है ना वो चीज़ें मैं यहाँ पे आपको सिखा रहा हूँ। यही सेम चीज़ें आपको पेड कोर्सेज में मिलेंगी। आई होप आप इसकी वैल्यू समझो। Thank you very much for watching this video.